सबको नमश्कार अबग 25,000 active cases हैं, 33,000 लोग ठीक होके अपने अपने घर जा चुके हैं, 25,000 लोग ऐसे हैं जिनको अभी भी करोना हैं, अस्पतालों में इस टाइम 6,000 के करीब लोग हैं, और 12,000 के करीब लोगों का उनके घर के अंदर इलाज चल रहा है, आज जैसा मैंने बताया दिल्ली में 25,000 active case हैं, आज से ठीक एक हफ़ता पहले दिल्ली में 24,000 active case थे, एक हफ़ते के अंदर केवल 1,000 active case बढ़े, इसका मतलब लगबग जितने लोग ठीक हो रहे हैं, उतने ही लोग बिमार हो रहे हैं, एक तरह से फिलहाल ऐसा लगता है कि थोड़ा सा स्टेबलाईज हो रहा है, पिछले दिनों में हमने टेस्टिंग बहुत बड़े स्थर पर, टेस्टिंग तीन गुना कर दिये, तीन गुना से भी ज़्यादा हमने टेस्टिंग कर दिये, बीच में लोगों को अपना टेस्ट कराने में दिक्कत आ रही थी मैं समझता हूँ कि अब आपको टेस्ट कराने में दिक्कत नहीं आ रही होगी पहले लगबग 5000 टेस्ट डेली किये जाते थे अब डेली 18,000 के करीब टेस्ट डेली हो रहे है बीच में कुछ लैब्स ने गड़बड़ी करने की कोशिश की थी उन लैब्स के खिलाफ हमने एक्शन लिया क्योंकि गलत काम तो किसी को नहीं करने दिया जा सकता कुछ लैब्स ऐसी थी जो की नेगिटिव होने के बावजूद भी पॉजिटिव दिखा रही थी जब उनकी चेकिंग की गई तो अब सारी लैब्स को सकती के साथ कहा गया है कि सही काम करना है और पूरी केपैसिटी के उपर काम करना है खूब टेस्ट करने है केंदर सरकार की मदद से दिल्ली में एंटीजन टेस्ट भी शुरू किये गए है एंटीजन टेस्ट रैपिड टेस्ट होता है पंदरा मिनट में आदे घंटे में पता चल जाता है तो इस टाइम दिल्ली के अंदर लगबग 18,000 टेस्ट डेली हो रहे है मैं समझता हूँ कि अब आपको अपनी टेस्टिंग कराने में कोई दिक्कत नहीं आएगी जो लोग, जिन लोगों का इलाज हम घर पे करते हैं जो लोग माइल्ड होते हैं, कम बुखार है, थोड़ी सी खासी है या कोई सिम्टम नहीं है ऐसे लोगों का इलाज उनके घर में ही रहके किया जाता है उसमें हम डेली हमारी टीम उनको फोन करती है उनसे हालचाल पूछती है, बुखार तो नहीं हुआ और उनको एड़वाईस देती है कि क्या क्या करना है अब हम इसमें करोना में हमने देखा कि एक ही चीज की समस्या सबसे ज़्यादा होती है कि मरीज का ऑक्सिजन लेवल गिर जाता है मरीज को सांस लेने में तकलीफ होती है मरीज को ब्रेथलेसनेस दे होती है और मरीज को तुरंत ऑक्सीजन देने की जरूर पढ़ती है अगर मरीजों को सही टाइम पे तुरंत ऑक्सीजन मिल जाए तो कई मरीजों को बचाया जा सकता है तो इसके लिए अब हमने क्या किया है कि जितने अब होम क्वारिंटाइन के केसे होंगे होम आईसोलेशन के दिल्ली सरकार हर होम आईसोलेशन वाले केस को एक ऑक्सी पल्समीटर देगी आप उस पल्समीटर को अपने घर रखिए जब आप ठीक हो जाएं सरकार को वापस कर दीजे दस दिन के बाद उस pulse meter से आप हर घंटे में, दो घंटे में आप अपनी oxygen नापते रही हैं अगर आपकी oxygen कम होती है, हम आपको एक phone number देदेंगे, उस पर phone कर दीजेगा हर district में हम oxygen के concentrator रख रहे हैं तुरंट हमारी team concentrator लेके पहुंच जाएगी, जल्द से जल्द और आपको तुरंट आपके घर में oxygen दे दी जाएगी और अगर जुरूर पड़ेगी तो आपको अस्पताल में shift कर दिया जाएगा कई बार हमने देखा है कि oxygen तुरंट ना मिलने की वज़े से अस्पताल में shift करने तक इतने में ही कई बार मरीज कभी कभी collapse कर जाता है तो इसलिए हर district के level पे हम लोग oxygen के concentrator रख रहे हैं और अगर आपको जुरूर पड़ेगी तो concentrator पहले तुरंट आपके घर पहुंचा दिया जाएगा ताकि आपको समय पे oxygen मिल सके और आपको control किया जा सके फिर आपको अस्पताल ले जाएंगे और अस्पताल में आपका इलाज किया जाएगा 12 जून को दिल्ली के सारे अस्पतालों में मिला के 5300 beds भरे हुए थे आज की date में बासट सो बेड भरे हुए तो लगबग 10 दिन में केवल 900 बेड भरे इन 10 दिनों में 23,000 नए 23,000 नए मरीज आए 23,000 नए मरीजों में से केवल 900 beds की जरूरत पड़ी एक्स्टा beds की जरूरत पड़ी इसके दो माइने हैं एक तो यह की जितने लोग अस्पताल में एडमिशन ले रहे हैं उतने ही लोग लगबग ठीक होके घर भी जा रहे हैं और दूसरा यह की जितने नए केस आ रहे हैं इनमें serious केस बहुत कम हैं mild केस और asymptomatic केस जादा हैं जिनका हम घर पर इलाज कर रहे हैं serious केस बहुत कम है जिनको अस्पतालों की जरूरत पड़ रही हैं तो लगबग beds की स्थिती ऐसी है कि daily basis पे 150-150 extra beds की जरूरत पड़ती है उतने बड़े scale के उपर beds की फिलहाल जरूरत नहीं पड़ रही है लेकिन फिर भी हम हाथ पे हाथ रखे नहीं बैठे मुझे बेहत खुशी है कि आज की date में एक तरफ जहां 62 बेड़ occupied हैं 7000 बेड़ खाली हैं बीच में थोड़ी सी बेड़ की मारा मारी हुई थी लेकिन हमने युद्ध स्थर के उपर सारे अस्पतालों से बात करके सरकारी अस्पतालों में प्राइवेट अस्पतालों में आपके लिए beds का इंतजाम किया है आज की date में 7000 beds खाली हैं इस दोरान हमें केंदर सरकार से काफी सहयोग मिल रहा है दिल्ली सरकार और केंदर सरकार मिलके दिल्ली में करोना को काबू पाने की कोशिश कर रही है ये समय राजनीती करने का नहीं है ये समय आपस में लड़ाई जगड़े का नहीं है अगर हम आपस में लड़ेंगे तो क परोना को हरा सकते हैं. आज पूरा देश चाइना के खिलाफ दो युद्ध लडग रहा है. एक चाइना के दौारा भेजे गए वाइरस के खिलाफ और दूसरा चाइना के खिलाफ बाॉर्डर के उपर युद्ध लडग रहा है. वाइरस के खिलाफ हमारे डॉक्टर हमारे नर्स ये सब युद्ध लड़ रहे हैं और बॉर्डर के उपर हमारे सैनिक युद्ध लड़ रहे हैं आज पूरा देश हमारे डॉक्टर्स के साथ एक तरफ खड़ा है और हमारे दूसरी तरफ हमारे सैनिकों के साथ खड़ा है और इन दोनों युद्धों को हमें पूरे देश को मिल के लड़ना है इसमें बिल्कुल राजनीती नहीं होने चाहिए इसमें कोई पार्टी बाजी नहीं, कोई गुट बाजी नहीं सारे देश को एक होके करोना के खिलाफ भी युद्ध लड़ना है और चाइना के खिलाफ भी हमें युद्ध लड़ना है हमारे 20 जवान पीछे नहीं हटे हम पूरे देश भी पीछे नहीं हटने वाला जब तक हम जीत नहीं जाएंगे तपको दक देश पीछे नहीं अटेगा जैहिन सबको नमस्कार दोस्तों दिल्ली में कोरोना काफी फैला हुआ है और जनता के साथ मिलके केंद्र सरकार के साथ मिलके हम इसे काबू करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं एक तरफ और दूसरी तरफ जिन लोगों को कोरोना हो जाए उनके इलाज की समुचित विवस्था करने की कोशिश कर रहे हैं आज दिल्ली में लगबग 25,000 एक्टिव केसिज हैं 33,000 लोग ठीक होके अपने अपने घर जा चुके हैं 25,000 लोग ऐसे हैं जिनको अभी भी करोना है अस्पतालों में इस टाइम 6,000 के करीब लोग हैं और 12,000 के करीब लोगों का उनके घर के अंदर इलाज चल रहा है आज जैसा मैंने बताया दिल्ली में 25,000 एक्टिव केस हैं आज से ठीक एक हफ़ता पहले दिल्ली में 24,000 एक्टिव केस थे एक हफ़ते के अंदर केवल 1000 एक्टिव केस बढ़े इसका मतलब लगबग जितने लोग ठीक हो रहे हैं उतने ही लोग बिमार हो रहे हैं एक तरह से फिलहाल ऐसा लगता है कि थोड़ा सा स्टेबलाइज हो रहा है पिछले दिनों में हमने टेस्टिंग बहुत बड़े स्टर पर टेस्टिंग तीन गुना कर दिये तीन गुना से भी ज्यादा हमने टेस्टिंग कर दिये